Hello friends, winners academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा भर्ती 2020 बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पार्ट थ्री, जिसमें हम आपको लेके आए हैं प्रीवियस ईयर के वह क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं और उनके ऑप्शंस और सही जवाब। तो चलिए देखते हैं आज के सवाल। शैक्षिक दौरे स्कूल के छात्रों के लिए क्यों आवश्यक है? ऑप्शन ए, छात्र यात्रा से खुश हो जाते हैं। ऑप्शन बी, अध्ययन छात्रों के लिए बोझ नहीं होना चाहिए। ऑप्शन सी, छात्रों को प्रत्यक्ष संबंध संपर्क से स्थायी ज्ञान प्राप्त होता है। ऑप्शन डी, छात्र यात्रा का आनंद प्राप्त करेंगे। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन सी, छात्रों को प्रत्यक्ष संबंध और संपर्क स्थायी स्थापित करने में स्थायी ज्ञान प्राप्त होता है। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी। देखते हैं अगला सवाल, शिक्षकों को कैसे विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करना चाहिए? ऑप्शन ए, परीक्षा के बारे में कुछ भी नहीं बताना चाहिए। ऑप्शन बी, उन प्रश्नों को हल कराना चाहिए जो उपयोगी हों। ऑप्शन सी, उन्हें परीक्षा के महत्व को बताना चाहिए और उनके अभ्यास में सहायता करनी चाहिए। और ऑप्शन डी, वह छात्र जो परीक्षा में उत्तीर्ण हो उन्हें पुरस्कार देने की घोषणा करना चाहिए। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी, उन्हें परीक्षा के महत्व को बताना चाहिए और उनके अभ्यास में सहायता करना चाहिए। तो हमारा ऑप्शन सी ही इसका सही जवाब होगा। चलिए देखते हैं अगला सवाल, छात्रों को कविता किस प्रकार पढ़ाई जानी चाहिए? ऑप्शन ए, कविता तुकबंदी करके, सही संगीत की लय में, कविता छात्रों को आनंद देती है। ऑप्शन डी, कठिन शब्दों को कविता को पढ़ाने के दौरान समझाना चाहिए। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, कठिन शब्दों को कविता को पढ़ाने के दौरान समझाना भी चाहिए। इसी प्रकार से हमें छात्रों को कविता पढ़ाई और सिखाई जाना चाहिए। देखते हैं अगला सवाल, कमजोर छात्रों को प्रेरित करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए, सराहना और उन्हें अच्छे काम करने के लिए प्रेरित करना चाहिए, उन्हें पहली बेंच में बिठा देना चाहिए। ऑप्शन सी, कक्षा में उन छात्रों पर अधिक ध्यान देना चाहिए। ऑप्शन डी, कक्षा में उन पर ध्यान देना ही नहीं चाहिए। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए, सराहना और उन्हें अच्छे काम करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। कमजोर छात्रों की हमेशा सराहना करनी चाहिए और उन्हें अच्छे काम करने के लिए प्रेरित भी करना चाहिए। देखते हैं हमारा अगला सवाल, दो छात्र झगड़ा कर रहे हो तो आप क्या करेंगे? पहला, उन दोनों को पीटना चाहिए। ऑप्शन बी, धमकी देनी चाहिए और उन्हें अलग कर देना चाहिए। ऑप्शन सी, कारण पता करने की कोशिश करते हैं और अपराधी को सजा देनी चाहिए। ऑप्शन डी, वहां से चुपचाप चले जाना चाहिए। तो इसका जो सही जवाब होगा, कारण पता करने की कोशिश करते हैं और अपराधी को सजा देनी चाहिए। यदि दो छात्र झगड़ा कर रहे हो तो हमें उनके झगड़े का कारण पता करना चाहिए और अपराधी को सजा देना चाहिए। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। चलिए देखते हैं अगला सवाल, शैक्षिक मनोविज्ञान मदद करता है। ऑप्शन ए, नई रणनीतियों और शिक्षण की तकनीक विकसित करने में। ऑप्शन बी, एक विशेष व्यवहार के कारण कारकों का अध्ययन करने में।
नए सिद्धांतों और सिखाने के कानून के विकास के लिए निम्न पशुओं और मनुष्यों पर प्रयोग करना चाहिए। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। हमें इन सभी रणनीतियों का अध्ययन करना चाहिए, यही शैक्षिक मध्य मनोविज्ञान में मदद करता है। देखते हैं अगला सवाल। पहले मनोवैज्ञानिक जिसने मनुष्य की प्रकृति और अनुवांशिक प्रभाव की सीमा पर अध्ययन किया। Option A Gregor Mendel, option B Galton, option C Lamarck और ऑप्शन डी डार्विन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी गैल्टन, जिनने मनुष्य की प्रकृति और अनुवांशिक प्रभाव की सीमा का अध्ययन किया है। तो हमारा जो ऑप्शन बी है यही इसका सही जवाब होगा। देखते हैं अगला सवाल। किशोर अवस्था की समस्या विशिष्ट होती है क्योंकि परिवर्तन जो उनमें जगह लेते हैं। ऑप्शन बी भावनात्मक बाधा, ऑप्शन सी भविष्य की जिम्मेदारियों उनके कंधे पर होती है और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। किशोर अवस्था की समस्या विशिष्ट होती है क्योंकि उनमें परिवर्तन जो उनमें जगह ले लेती है, भावनात्मक बाधाएं होती है और भविष्य की जिम्मेदारियों उनके कंधे पर आ जाती है। अगला सवाल देखते हैं। निम्न में से कौन सा बचपन के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए ध्यान की वृद्धि की अवधि, ऑप्शन बी पर्यावरण के अन्वेषण, ऑप्शन सी सभी ज्ञात अवधारणाओं की क्रिया को करने की क्षमता और ऑप्शन डी अतीत, वर्तमान और भविष्य को भेद करने की क्षमता। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी सभी ज्ञात अवधारणाओं की क्रियाओं को करने की क्षमता। तो ऑप्शन सी ही हमारा सही जवाब होगा। देखते हैं अगला सवाल। स्किनर और पावलोव की अवधारणा खालिस्तान में अलग नहीं है। ऑप्शन ए सहज पुनः प्राप्ति, ऑप्शन बी विलुप्त होने, ऑप्शन सी प्रतिक्रिया सामान्यीकरण और ऑप्शन डी ऑप्शन ए और बी दोनों। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी प्रतिक्रिया सामान्यीकरण। तो ऑप्शन सी हमारा सही जवाब होगा। स्किनर और पावलोव की अवधारणा प्रतिक्रिया और सामान्यीकरण में अलग नहीं है। ये थे हमारे प्रीवियस ईयर के कुछ सवाल जो हमने पिछली परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को आपके लिए लेकर आए हैं और उनके सही जवाब भी आपको बताए हैं। इसी तरह हम आगे भी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देते रहेंगे। इसके लिए आपको हमें हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ। Thank you.